राजस्थान के खिलाफ जीट के बाद विराट कोहली और RCB के खिलाडियों पर लगा जुर्माना जाने वज़र इंडिन प्रेमेर लीग दो हजार तेईस में रविवार को रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने शांदार प्रदर्शन करते हुए राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ जीट हासिल की इस मैच में टीम के रेगुलर कप्तान फाफ डू प्लेसी अन्फिट होने के चलते सिर्फ इंपाक्ट प्लेयर के रूप में खेले और टीम की कमान विराट कोहली ने संभाली खिलारी भी विराट की कप्तानी में खूब एंजॉय करते दिखे लेकिन इसी बीच विराट कोहली समेट पूरी RCB की टीम पर IPL Code of Conduct ने जुर्माना लगाया है चिंडास्वामी स्टेडियम में रविवार को राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ मुकाबले के दौरान बैंगलोर की टीम निर्धारित समय पर अपने 20 ओवर फैकने में विफल रही जिसके चलते कोहली और प्लेइंग 11 के अलावा इंपाक्ट प्लेयर फाफ डुपलेसिस भी इस अपनी मैच फीस के 25 फीस दी फाइन से नहीं बच पाए इसे लेकर BCCI ने सोमवार शाम को एक प्रेस विध्यप्ती भी जारी की जिसमें बताया गया है कि न्यून्तम ओवरेट अपराधों से संबंदित आचार संहिता के तहट रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर टीम का सीजन में यह दूसरा अपराध था इसी के चलते विराट कोहली पर 24 लाख रुपए का वहीं सबसेटिट्यूट समय अन्य खिलारियों पर 6 लाख रुपए या फिर मैच फीस का 25 फीस दी जो भी कम हो वो लगाया गया है